बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी है मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ मारिया बी के ड्रेस की डिज़ाइनिंग शेयर करूंगी और ये मारिया बी के एम प्रिंट्स के आर्टिकल्स हैं, हिट कोड हैं जो कि हमने स्टिच करवाए हैं और अब देखते हैं डिज़ाइनिंग किस तरीके से हमने इनको बहुत ही प्यारा सा स्टिच करवाया। इसके अलावा क्रिम्सन के ड्रेसेस भी शेयर करूंगी और क्रिम्सन के ड्रेसेस स्टिच करवाना बहुत मुश्किल काम होता है क्योंकि इनमें बॉर्डर्स बहुत ज़्यादा होते हैं। बाकी काफ़ी सारी डिटेल्स भी होती हैं जो कि वीडियो में आगे चलकर शेयर करूंगी। अच्छा, सबसे पहले देखते हैं हम एम प्रिंट्स का ये खूबसूरत सा जोड़ा जो कि इनका हॉट सेलिंग आर्टिकल रहा है और ये प्रिंटेड एंड एम्ब्रॉयडरी शर्ट है। यहाँ पर मैंने क्लोजअप कर दिया है ताकि आप लोगों को फैब्रिक का आइडिया हो सके। ये अभी रिसेंटली जो एम प्रिंट्स कलेक्शन लॉन्च हुई थी ना, उसी में से बाय किया गया ड्रेस। सिंपल स्टिच करवाया है लेकिन इसके स्लीव्स का डिज़ाइन बहुत प्यारा था, इसी वजह से ये ड्रेस शेयर किया। अच्छा, यहाँ पर पैनल्स में हमने जॉइंट लेस ऐड की है जिसकी वजह से लुक देखिए इस तरह से क्रिएट हो गई है। यहाँ बैक साइड से भी शो करवा देती हूँ ताकि आपको आइडिया हो जाए कि ये सेपरेट से जॉइंट लेस ऐड की गई है। बाकी ड्रेस के साथ ये एम्ब्रॉयडर्ड बॉर्डर दिया गया था जिसको कटवर्क करके अटैच कर दिया है। इसके नीचे दो कलर्स के ऑर्गेन्जा यूज़ किए, एक डार्क ब्लू शेड यूज़ किया, एक लाइट ब्लू शेड, जिसकी वजह से कुछ इस तरह का इफेक्ट आ रहा है। वैसे एक्चुअल दिखने में ड्रेस बहुत प्यारा लग रहा था। यहाँ पर लाइट की रिफ्लेक्शन की वजह से थोड़ा सा डल शेड नज़र आ रहा है और अभी मैंने बैक साइड से भी शो करवा दिया है ताकि अगर आप लोगों के पास भी ये ड्रेस है तो आप लोग भी इसको इस तरीके से स्टिच करवाइएगा। नेकलाइन हमने सिंपल राउंड शेप में रखवाई है क्योंकि कस्टमर की रिक्वायरमेंट थी और उसके आगे लेस की डिटेलिंग कर दी गई है। अब देखिए इस ड्रेस के साथ ना सिंपल प्रिंटेड स्लीव्स थे लेकिन हमने इस पर लेसेस एंड ऑर्गेन्जा यूज़ करते हुए इस तरह से डिज़ाइनिंग की है। देखिए लेसेस भी स्कैलप वाली यूज़ की हैं, उसके नीचे दो कलर की ऑर्गेन्जा अटैच करवाई है और ये वही कलर्स हैं जो कि हमने शर्ट के दामन पर यूज़ किए थे। आप स्टिचिंग की नीटनेस चेक करें कि कितना नीटली ये ड्रेस बनाया गया और स्कैलप्स ऑर्गेन्जा के हैं लेकिन बहुत ही नीटली ये सारा काम किया गया। यहाँ पर मैं क्लोजअप कर देती हूँ ताकि आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकें। अच्छा, अगर चाहें तो ये वाला डिज़ाइन आप दामन पर भी बना सकती हैं लेकिन कस्टमर की तरफ से रिक्वायरमेंट नहीं थी, उनको ये डिज़ाइन जस्ट स्लीव्स पर ही चाहिए था। दैट्स वाई हमने ओनली ऑन स्लीव्स पर बनाया और जिस तरह से उन्होंने दामन पर बोला हमने उस तरीके से दामन पर डिटेलिंग करवा दी। इस ड्रेस के साथ ये प्रिंटेड ट्राउज़र था जिसको सिंपल सा स्टिच करवाया है, बॉटम साइज़ रखा है एट इंचज़ का। बाकी देखें बेल्ट फ्रंट से प्लेन है जबकि बैक साइड में इलास्टिक ऐड की गई है। अच्छा, इनके दुपट्टास भी रेडी हुए थे लेकिन ड्रेसेस सेंड करने की बहुत जल्दी थी, इस वजह से वो दुपट्टास मैं शूट नहीं कर पाई। और ये ड्रेसेस अभी हमने सेंड करने थे, इस वजह से इस आर्टिकल को तो मैंने टेलर के पास ही शूट कर लिया। सिंपल से स्टिच करवाया है लेकिन फिर भी आप लोगों के साथ डिज़ाइन शेयर कर देती हूँ। नेक लाइन बनवाई है राउंड शेप में, सामने लेस की डिटेलिंग करवा दी और इसके स्लीव्स पर देखें joint lace and single side lace use करते हुए इस तरह से डिज़ाइन बनवाया है।
इसके दामन पर एम्ब्रॉयडर्ड बॉर्डर अटैच किए जो कि ड्रेस के साथ दिया गया था और ये ड्रेस भी इनका हॉट सेलिंग आर्टिकल है, जो कि देखिए इस तरह से स्टिच हुआ है। शर्ट हमने बनवाई है ए लाइन शेप में और सिंपल शर्ट स्टिच करवाई है। दामन पर आप इसका बॉर्डर भी चेक कर लें। ये एम्ब्रॉयडर्ड बॉर्डर हमने शर्ट की बैक साइड पर भी यूज़ किया है और शर्ट की बैक साइड बस प्रिंटेड है, जबकि front side embroidered and printed दोनों तरह की है। स्लीव्स भी देखिए इस तरह से प्रिंटेड है जिस पर लेसेस के साथ डिज़ाइनिंग की गई है। अच्छा, इस ड्रेस के साथ भी प्रिंटेड ट्राउज़र्स था जिसको मैं शूट नहीं कर पाई क्योंकि जल्दी बहुत ज़्यादा थी। अब देखते हैं नेक्स्ट ड्रेस जो कि क्रिम्सन से बाय किया है और ये ड्रेस जितना सिंपल नज़र आ रहा है ना, इतना सिंपल बिल्कुल भी नहीं था। शर्ट की फ्रंट साइड पैनल्स के फॉर्म में दी गई थी और इसमें फोर पैनल्स थे। बैक साइड में भी इसी तरीके से फोर पैनल्स थे जिनको अटैच करने के बाद बाकी सारी डिटेलिंग की गई है। यहाँ पर आप सबसे पहले इसकी नेकलाइन देखिए, हमने नेकलाइन बनवाई है राउंड शेप में क्योंकि कस्टमर को सिंपल सी राउंड नेकलाइन चाहिए थी। और ये जो आपको पैनल्स नज़र आ रहे हैं ना, ये सारे सेपरेट दिए गए थे जिनको अटैच किया गया है और सेंटर पैनल को हमने लेसेस यूज़ करते हुए अटैच करवाया है क्योंकि पोस्टर पिक्चर पर इस ड्रेस को फ्रंट ओपन स्टाइल में स्टिच किया गया था, लेकिन कस्टमर को ये फ्रंट ओपन स्टाइल नहीं चाहिए था, तो हमने फ्रंट ओपन को क्लोज़ किया है यूजिंग अ लेस, जिसकी वजह से डिज़ाइन भी बन गया और इसकी प्यारी सी लुक भी क्रिएट हो गई। वाइट कलर की लेस देखिए कितनी इन्हांस हो रही है। सिंपल सी डिज़ाइनिंग है, लेकिन इस डिज़ाइनिंग ने ना ड्रेस को और भी ज़्यादा खूबसूरत बना दिया है। अगर जस्ट पाइपिंग कर देते ब्लू कलर की तो शायद इतनी अच्छी लुक क्रिएट नहीं होनी थी जितनी कि अब हो रही है। और ये भी बताती चलूँ कि इन ड्रेसेस को हमने लाइनिंग्स के साथ स्टिच करवाया है क्योंकि इसमें होल्स थे और कस्टमर की रिक्वायरमेंट थी कि उन्हें ड्रेसेस के साथ लाइनिंग्स चाहिए। अच्छा, ड्रेस के साथ ये एम्ब्रॉयडर्ड बॉर्डर्स दिए गए थे जिनको जॉइंट लेस यूज़ करते हुए अटैच करवाया है और एंड पर रेटा वर्क के ज़रिए स्कैलप्स बनाए गए हैं। अदरवाइज़ ऐसे एम्ब्रॉयडर्ड बॉर्डर नहीं था, स्कैलप्स हमने खुद से बनवाए हैं। और चौक में भी लेस की डिटेलिंग कर दी है, वही लेस हमने चौक में यूज़ की है जो कि शर्ट की फ्रंट साइड पर यूज़ की गई थी। और यहाँ पर आप देखें पैनल्स को कितना नीटली अटैच किया गया है, कहीं पे भी डिज़ाइन ऊपर नीचे नहीं हुआ, आप लोग गेस ही नहीं कर सकते ये पैनल सेपरेट से ऐड किए गए हैं। अब इसके स्लीव्स भी प्लेन थे, स्लीव्स के लिए भी ये एम्ब्रॉयडर्ड बॉर्डर्स दिए गए थे। एक तो ये एम्ब्रॉयडर्ड बॉर्डर था जो कि दामन पर अटैच किया था, दूसरा एक एम्ब्रॉयडर्ड ऑर्गेन्जा बॉर्डर था जिसको हमने ऊपर से रेटा वर्क करवा दिया है। यहाँ पर आप क्लियरली देख सकती हैं, नीटनेस ज़रूर चेक कर लिया करें क्योंकि आप लोग ऑर्डर प्लेस करते हो और फिर सैम्पल्स का कहते हो, तो ऐसे में हमारे पास सैम्पल्स के लिए पिक्चर्स नहीं होती। ये वीडियो शेयर करने का पर्पज़ यही होता है कि यहाँ से आप लोग स्टिचिंग का आइडिया ले सकें। अच्छा जी, ये थी शर्ट की back side. Again back side भी पैनल्स के फॉर्म में थी, लेकिन बैक साइड में थ्री पैनल्स थे, उनको अटैच करवाया गया है। और इन पैनल्स को हमने अटैच करने के लिए कोई लेस यूज़ नहीं करी। इसके साथ एम्ब्रॉयडर्ड बॉर्डर को भी हमने जॉइंट लेस के ज़रिए ही लगाया है। अब इसके ट्राउज़र का डिज़ाइन देख लेते हैं। इसके साथ हमने काफ़ी लूज़ फिटिंग में ट्राउज़र स्टिच करवाया है।
Bottom size almost 14 to 15 inches रखा है। अच्छा, यहाँ पर देखिए इसके नीचे ना होल्स थे, जैसा कि चिकनकारी का काम किया गया तो साथ साथ होल्स थे, इस वजह से हमने ट्राउज़र के निचले वाले हिस्से में लाइनिंग्स अटैच की हैं और ऊपर पिंटेक्स भी इसीलिए ऐड की हैं कि जब लाइनिंग्स का कपड़ा नीचे अटैच किया गया है तो जाहिर सी बात है उसके ऊपर स्टिच तो आएगा, तो उस स्टिच को हमने छुपाने के लिए ताकि वो क्लियर ना हो यहाँ पर हमने प्लेट्स ऐड कर दी। अब दिखाती हूँ इसका दुपट्टा। दुपट्टा बहुत प्यारा है, लेकिन दुपट्टा जितना सिंपल नज़र आ रहा है इतना बिल्कुल भी नहीं था। ये साइड्स पर जो आपको एम्ब्रॉयडर्ड बॉर्डर्स नज़र आ रहे हैं ना, सारे सेपरेट दिए गए थे जिनको हमने एक एक करके अटैच किया है। और स्कैलप्स अलबत्ता पहले से बने हुए थे इस ड्रेस पर, तो स्कैलप्स हमने खुद से नहीं बनवाए। और इसके पल्लू के लिए एम्ब्रॉयडर्ड बॉर्डर्स एंड पैचेस दिए गए थे जिनको हमने अटैच करवाया है। और पल्लू की बस इतनी सी मेजरमेंट दी गई थी, इस वजह से दुपट्टे की विड्थ भी हमें कम करनी पड़ी क्योंकि मेजरमेंट ही इतनी ज़्यादा थी। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि रेटा वर्क के ज़रिए इन सबको अटैच किया गया है। अच्छा, इस तरह के ड्रेसेस के साथ ना नॉर्मली कम विड्थ वाले दुपट्टा ही चलते हैं क्योंकि ये दुपट्टा सर पर कैरी करने के लिए नहीं होते, आप इन्हें गले में लटका सकती हैं। और सर को कवर करने के लिए मोस्टली हिजाब यानी कि स्कार्फ ही यूज़ किया जाता है। और यहाँ पर आप ड्रेस की डिटेलिंग्स देखें, आपने ज़रूर बताना है कि हमने इस ड्रेस को किस तरीके से डिज़ाइन किया। कस्टमर को भी ये आर्टिकल बहुत ज़्यादा पसंद आया था और इस पर मेहनत भी काफ़ी ज़्यादा हुई थी। बिल्कुल वैसा ही डिज़ाइन रेडी हुआ जिस तरह पोस्टर पिक्चर में था और कस्टमर भी काफ़ी ज़्यादा खुश हुई थी। और उन्होंने हमें ये कहा कि मैं पहले ब्रांड से स्टिचिंग करवाती थी, लेकिन आप लोगों की स्टिचिंग तो उससे भी कई गुना ज़्यादा अच्छी है। तो बस इस तरह की बातें सुन के ज़ाहिर-सी बात है हमारा भी दिल खुश हो जाता है क्योंकि अगर काम करवाया जा रहा है तो एप्रिसिएशन तो होनी चाहिए। खैर अब देखते हैं नेक्स्ट ड्रेस जो इस वीडियो का लास्ट आर्टिकल है और ये ड्रेस है ब्रीज़े की न्यू कलेक्शन में से लिया गया। सिंपल प्रिंटेड शर्ट है, एम्ब्रॉयडरी भी की गई है इस पर। इसको हमने सिंपल सा स्टिच करवाया लेकिन फिर भी डिज़ाइन आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। दामन पर देखिए पैच को जॉइंट लेस के ज़रिए अटैच किया गया। वैसे ये सेपरेट से पैच नहीं था, बस इसको पैच वाली लुक ही दी है। एंड में हमने क्यूट सी लेस अटैच कर दी है और इन लेसेस को ना रिक्वायर्ड कलर में डाई करवाया है क्योंकि ये लेसेस मिल्की स्टफ़ में है जो कि वाइट कलर में ही अवेलेबल होती हैं, तो इनको रिक्वायर्ड कलर में डाई करवाया जाता है। अच्छा देखिए स्लीव्स पर भी उसी तरह से दामन वाला डिज़ाइन ही बनवाया है और इसके नेकलाइन बनवाई है राउंड शेप में, सामने प्लेन फैब्रिक की पाइपिंग कर दी है। अच्छा इस शर्ट पर बटन्स भी अटैच होने थे लेकिन फ़िलहाल अटैच नहीं हुए थे, ऐसे ही मैंने वीडियो शूट कर ली। और ये है इस शर्ट की बैक साइड का दामन। बैक साइड के दामन पर भी फ्रंट साइड जैसा ही डिज़ाइन बनाया है। इसके साथ स्टिच करवाई है हमने शलवार क्योंकि ये एक आंटी का ड्रेस था, उनको इस ड्रेस के साथ शलवार चाहिए थी तो उनकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ही शलवार स्टिच की गई है।
बेल्ट वाली शलवार है जिसमें यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा गैदर्स होती हैं और इसमें इलास्टिक भी डाली। इससे पहले भी मैंने कुछ शलवार्स के डिज़ाइन शेयर किए थे जिसमें हमने फैब्रिक को यूज़ किया था, यानी उसमें इलास्टिक नहीं डाली थी, सेपरेट से फैब्रिक अटैच किया था, जैसे कि इंडियन शलवार होती है और वो मेरी एक इंडियन क्लाइंट के लिए ही ड्रेसेस स्टिच हुए थे। तो डिफरेंट तरह के आइडियाज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करती रहती हूँ, तो आप लोग भी चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दिया करें, बेल के बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हर एक आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इंशाअल्लाह मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।